शुरू हो गया है कांस फिल्म फेस्टिवल का 76 एडिशन इस ए लिस्टिड फिल्म फेस्टिवल को ना केवल सिनिमा के सेलिबुरेशन के लिए जाना जाता है बलकि इसके साथ साथ ये फिल्म फेस्टिवल मश्हूर है स्टानिंग फैशन स्टेटमेंट्स के लिए जी हाँ अदाकाराएं अलग अलग तरहें कि आउटफिट पहन कर रेड कार्पिट पर आती हैं और उसकी खूप चर्चाएं होती है चलिए आपको बताते हैं कि इस बार भारत में से किस-किस हसीना को कांस का इंविटेशन मिला है वेल इस लिस्ट में नाम शामिल एश्वर्या, अनुश्का, ईशा गुपता, सारा अली खान, उर्वशी रोतेला और मुरुनाल ठाकुर कांस की रेड कार्पिट पर अपने जलवे बिखेरेंगी तो वही अपनी इस रिपोर्ट में हम आपको दिखाने जा रहे हैं कांस में इन अक्ट्रेस के डे टू लुक बीते दिन हमने आपको दिखाया ही था कि डे वन पर ये कैसी लग रही थी, अब ज़रा ये देखिए डे टू पर कैसी लगी है भारतिय हसीनाए सबसे पहले आपको दिखाते हैं अक्ट्रेस उर्वशी रौतेला का लुक उर्वशी रौतेला ने जहाँ डे वन में अपनी ज्वेलरी से चरचाए पटोरी थी तो वही उर्वशी की डे टू लुक बेहत औसतन रही उर्वशी की ये लुक फैंस को ज्यादा पसंद नहीं आ रही है वही दूसरे दिन सारा अली खान ने एक साड़ी पहनी जिसे आक्ट्रेस ने बेहत अलग धंग से तयार करवाया हुआ था इस साड़ी को सारा ने कम्प्लीट लुक दिया पर्ल ज्वेलरी के साथ सारा अली खान के इस लुक की सबसे खास बात थी उनकी दादी शरमीला टैगोर का आइकॉनिक हैर स्टाइल जी हाँ सारा ने अपनी लुक को कम्प्लीट रेट्रो रखने की कोशिश की या फिर यूं कहें की रेट्रो इंडियन अहीं मुरुनाल ने भी दूसरे दिन डेब्यू किया मुरुनाल लैक नेट की आउट्फिट पहन कर कांस में अपने जलवे बिखेरती नजर आई इस आउट्फिट को मुरुनाल ने एक कोट के साथ कम्प्लीट किया और मुरुनाल का ये लुक फैंस को काफी होट और सेक्सी लग रहा है वैसे डे टू में इन तीनों हसीनाओं में से आपको किसका लुक सबसे ज्यादा भाया कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा फाइनल काट निउस टेस्क